नमस्कार दोस्तों, अध्यन लौजी में आप सबका स्वागत है आज हम डिसकस करेंगे नेशनल स्पोर्ट्स एवोर्ट 2020 ये एवोर्ट दे जाते हैं 29 अगस के दिन यानि कि मेजर ध्यान चंदरजी के जनम दिन के दिन और इस दिन को नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाया जाता है भारत में यानि कि 29 अगस्त के दिन रास्टे खेल दिवस होता है देखिए ये टापिक बहुत ही इंपोर्टन्ट है आपके जनरल नौलेज के लिए भी और एक्जाइम पॉइंट और व्यू से तो बहुत इंपोर्टन्ट है जरूर इस एक न एक क्वेशन इस टापिक से आएगा ही आएगा तो हम डीटेल में डिसकस करेंगे कि कौन सा एवर्ड किसको दिया गया है और साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि कुछ कॉन्टरवर्जी हुई है इन स्पोर्टस के स्पोर्ज एवर्ड के रिगार्डिंग क्या-क्या विवाद हुए हैं हम ये भी जानेंगे तो इस वीडियो को पूरा देखें अन्त तक चलिए शुरू करते हैं ये हैं हमारे प्रेसिडेंट साब रामनात कोविंद जी 19 अगस्त के दिन इन्होंने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से नेशनल स्पोर्स और एडवेंचर एवार्ड 2020 दे गए रास्टे खेल दिवस की मौके पर और ऐसा पहली बार हुआ है जब ये सारे मनी वर्चुली कंडेट कराई गई है क्योंकि हमारे देश में एक कोविड 19 पैंडमेक फैला हुआ है तो स्पोर्स अथोरिटी ओफ इंडिया है भारत में उसकी रीजनल ब्रांचेज है तो वहाँ पर जाके हमारे खिलाड़ी बैट गए और ये एवार्ड ले लिया जिसको जो भी पास में लगा जैसे कि बोपाल है बैंगलूरू है पुने है है हैधराबाद कोलकता लग नवगवाटी राइट ऐसे बहुत सारे रीजनल ओफिसेज है जहां जिनको वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से कनेट किया गया तो इस तरह से ये दिये गए है और 74 एवार्ड बाटे गए है इस बार इन सब एवार्ड के लिए एक कमीटी बिनाई जाती है जो सेलेक्शन करते है प्लेयर्स का कि किसको कौन सा एवार्ड दिया जाए तो उसके हैड कौन थे 2020 में रिटायर्ड जज अफ सुप्रीम कोट मुकुंद कम शर्मा जी तो आप याद रखिएगा पुछेंगे मुकुंद कम शर्मा कमीटी किस से संबंदित है तो आप बताएगा नेशनल स्पोर्ट्स एवार्ड से इस सेलेक्शन कमीटी में और भी मेंबर्स थे हैड के अलावा तो आपको सारे याद नहीं रखना है आप दो नाम याद रखिए एक वीरेंदर सहवाग का नाम याद रखिए कि वो भी थे इसमें और साथी साथ दीपा मलिक जो की हमारे PCI की हैड है PCI, PCI क्या है? पैरलंपिक कमीटी है, पैरलंपिक कमीटी ओफ इंडिया, उसकी है रदीपा मलिक ये दोनों भी इसकी कमीटी के मेंबर थे, तो चलते आगे इतने एवोर्ड दिये गए है इस बार, 74 तो पहला है राजीव गांडी खेल रटन एवोर्ड ये दिया गया है पांच लोगों को तो सबसे बड़ी कॉंट्रोवर्सी तो यहीं उभर के आई है कि आपने पांच लोगों को क्यों दिया है देखे, गाइडलाइन में लिखा है इसकी जो खेल रटन राजीव गांडी खेल रटन एवोर्ड इसकी गाइडलाइन में लिखा हुआ है टाइंट नमबर पे तो पाँच हुए है यह पहली बार है ऐसा ऐसा 2016 में हुआ था, 2016 में चार लोगों को दिये गए थे, और यह सेकिंड टाइम है कि थी से जदा दिये है तो पहली बार है पाँच को दिया गया है, अर्जून एवज्ट 27 लोगों को दिया गया है, इसी तरह से जो कोच होते हैं, द्रोनचार एवर्ड दिया है से 13 तेरा प्लेयर्स को स्लेक्ट किया गया है ध्यारचन एवर्ड पंद्रा को दिया गया है और पंजाब उनिवर्सिटी ऑफ चंडेगर्ड इसको मौलाना अबुलकलाम आजार ट्रोफी दी गया है राष्टिय खेल प्रोसान प्रुसकार चार संस्थाओं को दिया गया है साते साथ तेंजिंग नौर के नेशनल एडवेंचर एवर्ड आठ लोग को दिया गया है जिनोंने एडवेंचर में अपना हुडर दिखाया है तो अब इन सबको डीटेल में डिसकस करेंगे सबसे पहले हमारा एवर्ड है राजीव गांदी खेल रतन एवर्ड ये हायस स्पोर्टिंग ओनर है भारत का तो जैसे भारत में होता है ना हाईस सिबीलिया नयवर्ड भारत रत नयवर्ड तो ये भी खेल जगत का भारत रत नयवर्ड है राजीव गांधी के जब डायत हुई थी 91 में तो इसको इंस्टिट्यूट किया गया ते वर्ड को तो 91 से दिया जाता है सबसे पहली बार दिया चैस के Grand Master Vishwanathan Anand को और ये किसलिए दिया जाते है तो चार वर्षों में जिन्होंने बहुत ही अच्छा बैंकर अच्छा परवार्मेंस दिखाया इंटरनेशनल लेवल पर उनको स्लेक्ट किया जाता है इस एवार्ट के लिए तो 30 April से पहले यानि इस से चार साल पहले का हुनर देखा जाता है अब पहली बार इस बार इसका जो प्राइज एमाउंट है कैश प्राइज उसको भी रिवाइब किया गया है इस वर्ष से पहले इसका एमाउंट है साड़े साट लाग रुपे अब हो गया है 25 लाग रुपे तो प्रतेख लाड़े को 25 लाग रुपे दिये गए खेल रतन विजीता को यह है रोहिश शर्मा हमारे किर्केटर है इनके खेल रतन दिया गया है अब ऐसे चौथी किर्केटर है जिनको एवार्ड मिला है इन से पहले तीन किर्केटर इसको और इस खेल रतन आवर्ड से को दिया हुए बहुत न्यूज में गया है लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन बढ़ाने के लिए पुछेंगे कि इन से पहले किसको दिया ता तो आप याद रखिएगा सचिन तेंदुलकर एमेस दोन्यों विराइट को ली अब और कॉम्प्लिकेशन बढ़ाने के लिए किसको कब दिया था राइट सचिन तेंदुलकर को कब मिला था तब येरस याद रखने में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है आप ऐसे कैसे रटेंगे ना तो भूल जाएंगे अब इस तरह से याड़ कर सकते देखी सचिन तंदुलकर का नमबर होता है 10 टीशेट पर लिखा रहता है न उनकी अब 10 के बाद आप बैकवर्ड काउंटिंग पर लेजिए 9 8 तो 10 9 8 अब आपको याद रहेगा 10 के पहले 9 आता है 9 के पहले 8 आता है और विराट कोहली को ये अवर्ड दिया गया था जब ये 29 साल के थे तो यहां से 29 भी हम बना सकते दो और आट और एक नो तो ये 29 साल और 29 साल आपको कुछ और अच्छा लगे तो आप उस तरह से भी पढ़ सकते एक और बाद ये पहले 9 कैप्टन है जिन्हें ये अवर्ड दिया गया है बाकी ये 3 पहले कैप्टन रह चुके नेक्स्ट दिया गया है मरिय अपन धंगवेलू ये तमिल नाड़ो के हैं हाई जंपर है पैरा एथिलेटिक्स है इन्होंने 2016 में पैरलंपिक गोल्ड जीता था और ये ऐसे तीसरे इंडियन प्लियर है पैरा एथिलेट है जिन्हें खेल रत अवर्ड दिया गया है इनसे पहले देवेंद्र जाजरिया और दीपा मलिक को भी दिया जा चुका है इन्हें जैवलिन थ्रो के लिए और दीपा मलिक को शौट पुट के लिए खेल रत नावर्ड दिया है और हम बात करते हैं अगला दो मनी का बत्रा टेबिल टैडिस प्लियर है ये ये बहुत चर्चा में रही थी जब इन्होंने 2018 में दो गोल्ड मैडल जीती थे एक वोमन सिंगल में और एक वोमन स्टीम के साथ और 2018 में ही एक एसियन गेम्स में व्रोंज भी जीता था तो ये बहुत चर्चा में थी इसलीन को नवाज़ा गया है और 2018 में अरजुन भी मिला था अरजुन पुरुसकार ये है विनेश फोगाट रेसलिंग करती है इन्होंने ये ऐसी फर्स्ट इंडियन फीमेल है जिन्होंने रेसलिंग में गोल्ड मैडल जीता था किस चीज में कॉमन वेल्ट और एशियन गेम्स दोनों में 2018 में और एशियन रेसलिंग चैंपियंशिप 2019 में ब्रॉंज मैडल जीता था तो इसलिए इन्हें खेल रटन अवर्ड मिला है फिर हम बात करेंगे रानी रामपाल की ये महिला होकी डीम के कैप्टन है इनसे पहले ये अवर्ड होकी की फील्ड में धनराज बिल्ले और सरदार सींग को भी मिल चुका है तो रानी रामपाल को वाल्ड गेम एर का एवर्ड भी मिल चुका है 2019 में तो ये पाचों हमारे खिलाडी है जिनको खेल रटन अवर्ड मिला है आप इनको लर्ड करके रखिएगा देखिए एक ही ऐसे पैरालंपिक है इस बार पाच में से रोई शर्मा तो ये लर्ड होई जाएगा सबको फिर ये मरियापा, म मरियापा, विनेश, रानी, रोहित राइट कुछ भी आप निमोनिक्स बना लेजएगा अब बात करेंगे अर्जुन आवर्ड की तो ये जो दिये जाते है ये आउटस्टेंडिंग अचीवमेंट इन स्पोर्ड तो दियाए जाएगा गिली डंडा खेलके तो मिलेगा नही अब देखिए इनको 1961 से शुरुआत की गई थी इन आवर्ड की और इसकी कैश प्राइस बंद्रा लाग कर दी गई है इससे पहले पाच लाग का प्राइस मिलता था तो ये प्राइस जो रिवाइव किया है इसको हमेशा लर्ण करके रखिएगा क्योंकि बहुत प्राइस की राशी है खेलों कि उनको बढ़ाना चाहिए यह चाहिए क्योंकि जब दूसरे फील्स में रिवाइव किया जाता है इंक्रीजमेंट किया जाता है अर्निंग का तो खिलाडियों का भी होना है जिससे उनका मनूबल बढ़े तो किस किस को मिल सकता है अर्जुन ऐसे लोग ऐसिक पिलियर्ज जिनका पिछले चार वर्शों में बहुती अच्छा प्रदर्शन रहा हो साथ ही साथ उनके अंडर लीडर्शिप की क्वालिटी, स्पोर्ट्स मैंशिप की क्वालिटी और डिसीप्लेन भी होना चाहिए तब ही मिल सकेगा अर्जुन पंद्रा लाग रुपे की राशी और ये बहुती प्रिस्टीजियस एवार्ड है इसके कारण इस बार बहुत कॉंट्रिवर्सी हुई है हम ये अंत में डिसकस करेंगे राइट नी तो भटक जाएंगे अपने टॉपिक से तो पहले एवार्डी थे गुर्वचन सिंग ले लेकिन जब फाइनल लिस्ट आई तो इनको हटा दिया गया एक नाम था मीरा बाई चानू का और एक नाम था साक्षी मलिक का तो इनके नेम इसलिए हटाए गये कहा कि इनको पहले से ही खेल रटन आवार्ड मिला हुआ है इसलिए जरूरी नहीं है कि इने अरजुन आव पुछा जाता है और आप एक बार सारी पढ़ लेजिएगा लेकिन सारे याद नहीं करना है जैसे दूती चंड है इनको याद रखिएगा यह एथलेट है रिलेशन पूछ लिखते है कि किस प्लेयर का संबन कौन से खेल से है तो दूती चंड यह एथलेटिक्स है और एक ब पढ़ते जाएगा अतानुदास आर्चरी से संबन दित है शिवा केशवन लूगे से और चिराग से टी बैंड मिंदन से है यह याद रखिएगा विशेष ब्रिगुवंसी इनके उपर अभी एक बायोग्राफी आई है यह बास्केट वॉल से संबन दित है और इशान शर् शर्मा शर्मा को दिया गया जो किर्केट से संबन दित है खेल रहतने रोई शर्मा अरजुन आवड इशान शर्मा दीपते शर्मा राइट एक ही फैमली के लगते सब फिर लवली ना यह बॉक्सिंग से संबन दित है मनीश कोशिक बॉक्सिंग से पढ़ लीजेगा और यह कि बचपन में एक एकसिडेंट में दोनों हाथ खराब हो चुके थे राइट तो भी इन्होंने वर्ल चैंपियंशिप में यहां तक पहुचे है में इस प्रैक्टिस करकर के स्वीमिंग में तो पैरा स्वीमिंग में इन्होंने गोल्ड जीता था बहुत सारे अवार्ड जी तो याद रखे गए राहुल आवारे राहुल आवारे डीयस भी बन चुके है महरास्ट्रा गॉर्मेंट में इन्होंने कॉर्मन वेल्ड गेम में 2018 में गोल्ड मेडल भी जीता था तो इन्हें यह आवार्ड मिला है इसे यह दत्तु भोक कनाल यह रोइंग करते है और यह न इतना अच्छा प्रदर्शन किया है प्लेयर्स ने तो इनके पीछे कोई कोच कहाँ जरूर होता है इसलिए कोच को एवार्ड देना भी बहुत आवशक बन जाता है तो 1985 से द्रोनाचारे एवार्ड की शुरुआत की गई थी और यह आउटस्टेंडिंग कोच इसको दिया जाता है जिन होने अपने प्लेयर्स को इतना अच्छा सिखाया हो कि वो इंटरनेशनल लिवल पर कोई ना कोई अवार्ड जीत करा है राइट तो इन ही द्रोनाचारी की स्टाइचू, सार्टिफिकेट, ड्रेस, सेरिमोनियल ड्रेस और कैश प्राइज 15 लाग रुपे का द दिया गया था बाल चंद्र भासकर भागवत को रैसलिंग में और ओम प्रिकास भारत द्वाज को बॉक्सिंग में तथा ओम नाम वियार को एथलीटिक्स में दिया गया था इस वर्ष इनके कैटेगरी दो में डिवाइट कर दी गई है एक लाइफ टाइम एचीवमेंट मे लाइफ टाइम कैटेगरी में और एक रैगूलर कैटेगरी है तो लाइफ टाइम कैटेगरी में दिया गया है धर्मेंदर तिवारी जी आर्चरी से संबन देता है अब आर्चरी क्या होता है ये तीरंदाजी का गेम होता है थे ना द्रोन चारे कौन थे जो महावारत देख शिव सिंग बॉक्सिंग, रोमेश पठानिया होकी, कृष्ण कुमार कबड़ी कबड़ी, देखिए ना, के के, कृष्ण कुमार, कबड़ी कबड़ी हुडा, वीजय वालचंद्रा, मुनिश्वार, पेरा, पावर लिफ्टिंग, ये पेरा केटिगरी में है, तो पेरा केaटिगरी गए, में आट लोगों को दिया गया है। फिर रइगू रगूलर क्याटिगरी में, तो जुड़े पेलिक्स इस्टियन को हुकी में दिया गया है। YOGISH MALWYYA को MALKHUM, setzt जस्पाल राना जी शूटिंग है ना राना जी माफ करना तो अमरिश्पुरी के पास आपको यहाद होगा करहनर अरजुन मुवी का यह सौंग है अमरिश्पुरी एक गन लेके बैटे रखते हैं इसमें तो शूटिंग करते हैं याद रख्येगा अब ऐसी बाते हो जाती तो फिर भूलते नहीं इसको कुलीब कुमार हेंडू वुशू फिर गौरब खना पैरा वैनमिंटेंड में तो पैरा की बाते याद रख्येगा खना फिर नेक्स्ट ध्यान चन्ड एवर्ड इनको का जाता है ओफिश्यली ध्यान चन्ड एवर्ड फर लाइफ टेम अचीवमेंट इन स्पोर्स एंड गेम्स तो जीवन में पूरा अपना जीवन गेम्स और स्पोर्स के लिए नचावर कर देने पर यानि कि पूरे जीवन भर इतना अच्छा करना गेम्स में उनके लिए ये अवर्ड दिया जाता है ध्यान चन्ड एवर्ड इसकी शुरुआत हुई थी 2002 से और प्रतेखवर्श दिया जाता है ऐसे प्लियर्स को जो बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं अपने जीवन भर अपने पर्टिकुलर किसी गेम में तो सर्टिफिकेट स्टैचू दी जाते है ध्यान चंड जी की ध्यान चंड कौन थे हमने पहले भी डिसकस किया इनको तब विजार्ड कहा जाता है यानि कि होकी के जादूगर की संग्या दी गई है इनको और क्योंकि इन होने दो एक हजार से भी जादा मैडल जीत चंड आपटे चंड ग्यां नायंटीन थर्टीट्व में लास एंजल्स में तद था नीटीन थर्टीटिछ को बरलें ऑलंपिक हुए तो तीन बार या याद देंना बहुत सिम्पल है नायंटीन थे याद कर लिजे तो थार फिर चार साल पार थैर्टीटो फिर चाल साल गन तो चार-चार का gap है और A, L, B ऐसे याद रख लेजेगा रहे तो पहली बार कौन को दिया गया था तो शाहो राजा विराजदार को अशोग दीवान और अपढ़ना घोश इन तीनों को पहला ध्यानचन एवोर्ड दिया गया था इस वर्ष ये वर्ड पंद्रा लोगों को दिया है तो हम नाम एक बार पढ़ लेते हैं कुल्दीप सिंग भूलर अथिलिट करना भूल गये है ठीक है जिन सी फिलिप अथिलिटिक्स में प्रदीप स्री कृष्न गांधे इनको दिया है बैडविंटन में दिरुपती को पैडविंटन में एन उशा बॉक्सिंग लखा सिंग बॉक्सिंग शुखविंदर सिंग सुखविंदर सिंग को फुटबॉल में अरजीत सिंग को होकी में राइट सिंगिंग नहीं करते कभी है पूछ ली क्या जी सिंग को क्यों दिया था ध्यान चन तो आप सिंगिंग लगा दे होकी यहाँ पर जे लिखा हुआ है ना जे होकी बनी हुई है फिर मन्पीत सिंग मन्पीत सिंग को कबड़ी कबड़ी में रंजीत कुमार पैरा एथिलेट है सत्य प्रकाश दिवारी पैरा बैन्पिंटन मन्जीत सिंग रोइंग और सची नाग स्विमिंग देखिये नाग तेरते पानी पे कोई-कोई फिर नंदन पी बाल टैनिस में और नेतर पाल होडा रैसलिंग में दिया गया है पढ़ लेजेगा एक बार फिर रास्टे खेल प्रोच्थान बुरुसकर अब नाम से ही समझ में आ रहा है भया कि प्रोच्थान दिखरेगा जो भी खेलों को तो उनको एवर्ट दिया जाएगा तो यह एवर्ट चार कैटेगरी में दिये गए और किन किन लोगों को दिये गए किन इंस्टिटूट्स को दिये गए तो यह यहाँ पे लिखा है देखिए पहला दिया गया है आइडिटिफिकेशन एंड नर्चरिंग ऑफ बड़िंग एंड यंग टैलेंड इसको हिंदी म देखिए लक्षी ने उन्हें बताया कि तुम्हारा लक्ष क्या है इसकी पहचानगी लक्षी की तो इनको मिला आइडिफिकेशन में दूसरा कैटेगरी है एंड क्रेश्मेंट टू स्पोर्स थ्रू कॉपरेट सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी अब यह कॉपरेट सोशल रिस का कुछ 17 परसेंटेज सोशल बैलफेर के लिए यूज करना पड़ता है तो इसकी फील्ड में किसको मिला है तो ओ एंड जी सी को यानि कि ऑल एंड नीच्रल गैस को यह वर्ड दिया है एंक्रेजमेंट टू स्पोर्स इन्होंने सी एस आर यानि कि जो अपने प्रॉफिट क को आप प्रोचान किया इंक्रेजमेंट किया इसलिए इनको दिया गया नेक्स काटिगरी है एंप्लॉइमेंट ऑफ इस पोर्स परसन और स्पोर्स वेलफियर मेजर्स तो जो स्पोर्स परसन है खिलाडी है उनकी रोजगार से समबंदित कुछ उपाए किये गए उनके वेल स्पोर्स मैनेजमेंट को आई आई एसम को तो एक बार पढ़ लीजेगा आपको जरूर लर्न हो जाएंगे राइट जैसे मैंने बता है आइडेंटिफाइ करना तो लक्षा इडेंटिफाइ किया है एंग्रेज किया CSR कि थूरू CSR ONGC यहां पे CR है लास्ट में तो यहीं स से CSR याद रख लिजेगा एंप्लाइमेंट ऑफ स्पोर्स परसन अब यह एर फोर्स है राइट हवा में बात है कि नोंने किस तरह से रोजगार बढ़ाएं फिर इस्पोर्स फोर डैवलपमेंट डैवलपमेंट किया आई इसम ने नेक्स्ट है अब मॉलाना अबुलकलाम बात कहां फिर वे जो उन इंटर्च आफंश्ट आफी शे महिएन डामस नेक्स आऔर होर। नगी नेयु तो यह इन सब में इस जो भी अच्छा आफंश्ट है उसको यह वर्ड दिया गया इस बार दिया है वैसे पंजाब यूनिवर्सटी चंडिगर को ये अवर्ड दिया गया है इंट्रा का मीनिंग होता है विदिन दैट यूनिवर्सटी मतलब एक चीज के अंदर ही कुछ हो रहा है तो उसको इंट्रा कहते हैं थोड़ा सा ये टर्म है 1956 से सटर्ट किया गया था ही उससे पहले दस लाग की थी है और ये एक रोलिंग ट्रोफी होती है रणिंग ट्रॉफी रफियां मैड बता देती हूँ जैसरे यही डō fuya नहीं आपे आप देख अपते यह टरॉफियेथा है उमाई बनीज अभी पंज़ाब उनिवेस्टि चीती है तो यही डोफिय इसके पास है कल को चलते हैं अगे चलाव की दिन तरलोफियां तो यही डोफिय के पास रापिरी अब जीता है तो फिर यह लेगा ट्रॉफी तो इस तरह से रोल होती रहती है रनिंग करती रहती है ट्रॉफी भी नेक्स्ट अमारा तेंजिंग नौर्गे नेशनल एड्वेंचर एवाइड तो ये दिये जाते है इस्प्रेट ओफ एड्वेंचर के कारण जिन लोगों में ऐसी स्प्रेट कुट कुट के भरी होती है जो हवा पानी और धर्ती पर जो करतब भी दिखाते हैं अपने मतलब कार मांट अवरेस पर चड़ेते सबसे पहली वार एड्वेंड हिलारी उनके साथ ये भी थे तो इसलिए ये एवाड दिया जाता है उनकी याद में इस वर्ष ये दिया गया है अनीता देवी लेंड एडवेंचर ये इंपोर्टेंट नाम है थोड़ा सा ये पहली इंडियन है फीमेल है पहली फीमेल है जुली जो नों ने मांट अवरेस पे चड़ाई किये वह भी दौनों तरफ से यहां से चाइना की तरफ से भी और नेपाल की तरफ से भी चड़ी है करनल सरफराज सिंग सेम में लैंड एडवेंशर में और टकका टैमुट को भी लैंड फिर गजा नंद यादव इनको एर में हवा में फिर सत्यंदर सिंग को वाटर में और लेट श्री मगन बिस्सा ये एक मातरे से जिनको लाइफ टाम अचीवमेंट मिला है तो लर्न रखेगा मागन बिस्सा लाइफ टाम अचीवमेंट में अब हम बात करेंगे कि क्या हुई थी तो यह रहे हमारे पाचों खिलाडी जो खेल रतन अवाड़ी इन पर कॉंट्रिवर्सी हुई है क्योंकि साक्षी मलिक उनको हटाया गया था उस लिस्ट से अर्जुन अवार्ड से हटाया तो उन्होंने ट्वीट किया था और एक उनका वीडियो भी वाइरल हुआ था कहा था प्रधान मंत्री जी को कि मैं ऐसा कौन सा अवार्ड जीतूं कि मुझे अर्जुन अवार्ड मिल जाए उनको कहा गया कि तुम्हें खेल रतन मिल चुका है तो बात आजाती है कि अगर मे 2015 में मिला है अर्जुन अवार्ड इन सभी को मिल चुका है मरियपन को 2017 में मिला है इन्हें मनीका पत्रा को 2018 में इन्हें 2016 में मिला है दोनों को तो यह सारे पाचो के पाचो अर्जुन अवार्ड ही भी है और इन्हें खेल रत में मिल चुका तो देखें कोई भी आवार्ड म साथ एक और चीज होती है जब retirement होता है तो pension भी मिलती है कुछ तो important रखते हैं सारे awards इसलिए ये थोड़ी से controversy हुई है और ये जो Mariyappanthanga value है इन्हे पदमश्री भी मिला था किसलिए क्यूंकि इन्हे 2016 में पैर अलम्पिक में गोल्ड जीतेते हैं तो इनको इसलिए पदमश्री मिला फिर इनको इसी के कारण 2016 में जो ये गोल्ड जीते थे इन्हे अरजुन एवोर्ड भी दिया था 17 में तो एक ही रैंक परमिस एक ही बार तुमने कर लिया और आप उसी पे बार बार किसी को एवोर्ड दे जा रहे है तो ये injustice लगता है दूसरे players का नाम आगे नहीं आपाता है ऐसे कैसारे प्रतिवावान की लाड़े जिनका नाम दबा रह जाता है बाद में अगली बात करें तो ये मनीका बत्रा इनको भी अरजुन एवोर्ड मिल चुका है इसी चीज के लिए कि इन्होंने 2018 में अच्छा प्रदर्शन दिखा है दो गोल्ड जीत कर आई थी अब इसी के लिए इनको फिर से खेल रटन एवोर्ड मिल रहा है तो ये सारे अरजुन एवोर्ड इस है फिर हम बात करेंगे एक और जैसे कि मैंने आपको बताया कि मनीका बत्रा जो है इनका रैंक ओवरॉल 47 रैंक है वर्ल्ड में लेकिन कुनेरू हम पी जो है ये रहे हिए दा हिंदू की न्यूज है हम डिसकस कर रहे हैं ये नंबर 2 पर पहुँच गई है वर्ल्ड चैस रैंकिंग में तो क्या ये डिजर्व नहीं करती थी जस्ट एक मैं किसी का फेवर नहीं कर रही हूं एक बात बतारी हूं क्योंकि ये बहुत कॉंट्रोवर्सी उनकी रैंक भी वर्ल नंबर पर 16 वी है और इनकी सेकिंडर तो में भी ने दिया जाना चाहिए था शायर एक और बात करें तो अर्पिंदर सिंग ये तिरपल जंप में गोल्ड जीते थे 48 साल बाद कोई गोल्ड जीता था तिरपल जंप में तो ये भी बीचे रह गए और तूती चंद जो की दो सिल्वर जीती थी इसी में इशियन गेम्स में उन्हीं अरजुन आवाड मिल गया और इन्हीं कुछ नहीं मिला तो इस टाइप की थोड़ी से कॉंट्रवर्सी आई है आगे चलके गेंज में यह हर साल आती है इन आवाड में इस बार भी आई है कोई न लगे कि हमारे साथ injustice हुए और वो demotivate हो जाए तो यह थी हमारे आज की discussion I hope आपको पसंद आयोगी आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा thank you very much for listening मिलते हैं next video में take care